यदि आप भी खूबसूरत, बेदाग एवं ग्लोइंग स्किन पाना चाहते हैं तो सिर्फ एक बार इस सीक्रेट नुस्खे को आजमा कर देखिए। मेरा दावा है आपके सभी नियर एवं डियर आपसे आपकी खिली, निखरी एवं ग्लोइंग स्किन का राज पूछेंगे। और यदि यकीन ना हो तो इस सीक्रेट के फर्स्ट एप्लीकेशन का रिज़ल्ट देख लीजिए। आप भी यही कहेंगे कि यह सीक्रेट तरीका पहले क्यों नहीं आजमाया। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए आपको खिली, निखरी, बेदाग, ग्लोइंग त्वचा को पाने का राज आपसे शेयर करते हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जोहार। दोस्तों, लोग अक्सर करके केले को खाकर उसके छिलके को फेंक देते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि केले का छिलका आपके कई स्किन प्रॉब्लम से छुटकारा दिला सकता है? जी हाँ दोस्तों, चलिए आज हम आपको शेयर करते हैं कि केले के छिलके का किस तरीके से इस्तेमाल करें ताकि आपका स्किन ग्लो करे। और यदि मेरे द्वारा बताए गए इस सीक्रेट तरीके को आपने एक बार आजमा लिया तो मेरा दावा है आप महंगे महंगे प्रोडक्ट्स को यूज़ करना भूल जाएंगे। दोस्तों, केले के छिलके में भी उतने ही पौष्टिक तत्व होते हैं जितने कि केले में। और केले के छिलके से बना हुआ एक हेयर मास्क मैंने अपने पिछले वीडियो में शेयर किया था आप सभी के साथ, और उसमें मैंने केले की गुणवत्ता और उसमें पाए जाने वाले प्रोटीन्स और विटामिन्स के बारे में भी आपसे शेयर किया था। इसलिए आज की वीडियो में मैं केले के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दे रही हूँ। मेरी पिछली वीडियो का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप अवश्य देख लीजिएगा। फिर भी सरसरी तौर पे केले के बारे में मैं आपको थोड़ा सा जानकारी दे देती हूँ कि केले के छिलके में भी फाइबर, आयरन, कैल्शियम और vitamin B six, B twelve, zinc, magnesium और कई एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो त्वचा को चमकदार बनाने में सहायक होते हैं। मैंने यहाँ पर दो केले को धोकर उसके किनारे के पार्ट को काटकर अलग कर लिया है, साथ में छिलके को भी अलग से प्लेट में छील कर रख लिया है। केले के छिलके से जो सबसे पहला मेथड आप सभी से शेयर करने जा रही हूँ वो स्पेशली ऑयली स्किन के लिए है। केले के छिलके के अंदरूनी हिस्से से यदि हम अपनी स्किन का मसाज करते हैं तो यह डीप क्लींजिंग का काम करने के साथ साथ त्वचा को मुलायम भी बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ऑयली स्किन वाले क्लींजिंग करने के बाद डीप क्लींजिंग करने के लिए केले के छिलके को अपने स्किन में सर्कुलर मोशन पे मसाज करेंगे। इससे हमारे चेहरे का डीप क्लींजिंग होता है। केले के छिलके से पूरे फेस में आठ से दस मिनट तक मसाज करने के बाद गीले टिश्यू पेपर से फेस को वाइप ऑफ कर लें। इससे हमारी त्वचा और ज़्यादा निखर जाती है। आप रिज़ल्ट देख सकते हैं। और केले के छिलके से अपने फेस की डीप क्लींजिंग करने के काम को आप हफ्ते में दो से तीन बार कर सकते हैं। दूसरा मेथड ड्राई स्किन वालों के लिए है। केले के छिलके के अंदरूनी हिस्से पर शहद लगाकर चेहरे का मसाज कर सकते हैं। आठ से दस मिनट तक सर्कुलर मोशन में मसाज करने के बाद बीस मिनट के लिए चेहरे को ऐसे ही छोड़ दें।
इसके बाद नॉर्मल वाटर से चेहरे को धो लें। इससे हमारी त्वचा में ग्लो तो आता ही है साथ साथ दाग, धब्बे, महीन लाइनों की समस्या से भी निजात मिलती है। इस मेथड को भी आप अपने चेहरे में हफ़्ते में दो से तीन बार अप्लाई कर सकते हैं। इसके लगातार इस्तेमाल से आप देखेंगे कि आपके चेहरे में पहले से ज़्यादा निखार आया है। दोस्तों, कई लोगों को हाथ पैरों की उंगलियों, कोहनी और घुटने जैसी जगहों पर त्वचा में कालापन आने की समस्या होती है। केले का छिलका आपकी इस समस्या को भी दूर करता है। केले के छिलके के अंदरूनी हिस्से पर थोड़ा सा चीनी और चुटकी भर हल्दी लेकर सर्कुलर मोशन में मसाज करते रहें 15 से 20 मिनट तक। इसके बाद इसको धो लें या वाइप ऑफ़ कर लें। ऐसा करने से डेड स्किन सेल्स साफ हो जाते हैं और धीरे धीरे त्वचा का कालापन भी दूर होने लगता है। आप मेरे हाथों में इसके फ़र्स्ट एप्लीकेशन के बाद का रिज़ल्ट देख सकते हैं, बिफोर एवं आफ्टर का, वो भी बिना किसी फ़िल्टर के। दो केले के छिलके को एक साफ़ सुथरे मिक्सी जार में पीसकर एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लें। अब इस बाउल में हम ऐड करेंगे दो चम्मच चावल का आटा, एक कॉफ़ी का पाउच, एक चम्मच शक्कर क्रश किया हुआ, एक चौथाई या आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच शहद। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करते हुए पेस्ट तैयार कर लें। तैयार किए हुए मास्क या पैक को चेहरे के साथ साथ हाथों और पैरों पर भी अप्लाई करें। 15 से 20 मिनट के बाद सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए साफ़ कर लें और मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लें। इसके बेहतर रिजल्ट के लिए हफ्ते में दो से तीन बार इसका प्रयोग अवश्य करें। आफ्टर फर्स्ट एप्लीकेशन आप इसका रिज़ल्ट भी देख सकते हैं, वो भी बिना किसी फ़िल्टर के। तो दोस्तों, आप भी अगली बार केला खाने के बाद इसके छिलके को फेंकिएगा मत। जिस तरीके से मैंने आज आपको बताया है कि इसके छिलके का फेस मास्क बनाकर कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और हेयर मास्क बनाकर भी कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, वो दोनों आप अप्लाई ज़रूर कीजिएगा और इसका एक्सपीरियंस हमारे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इससे हमें प्रेरणा मिलती है। Beaut the heat channel के उपयोगी ब्यूटी टिप्स एवं स्वादिष्ट और हेल्दी रेसिपीज़ को अपने नियर एंड डियर के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और यदि आप भी Beaut the heat channel के प्यारे सदस्य बनना चाहते हैं तो Beaut the heat channel को बहुत प्यार मोहब्बत के साथ सब्सक्राइब कर लें फ्री ऑफ कॉस्ट में, और समस्त नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम मिलते हैं आपसे अपनी अगली रेसिपी या वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। Bye, take care and love you all.